क्या Diabetes के मरीज़ अरबी खा सकते हैं? अरबी को अंग्रेज़ी में taro root बोलते हैं। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे अगर आपको Diabetes है तो आपको अरबी खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghosh है, मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज हम बात कर रहे हैं अरबी के बारे में। क्या Diabetes के मरीज़ अरबी खा सकते हैं? बहुत कंफ्यूजन है इसको लेके, और कुछ लोग कहते हैं कि अरबी खाना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि अरबी नहीं खाना चाहिए। अगर आपको शुगर है तो आखिर करे तो क्या करे? तो ज़्यादातर Diabetes के मरीज़ हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, कुछ लोग खा लेते हैं, कुछ लोग नहीं खाते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आपको खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अरबी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या है। तो अगर मैं अरबी की ग्लाइसेमिक इंडेक्स की बात करूं तो अरबी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स है 48, और 48 ग्लाइसेमिक इंडेक्स ये एक लो कैटेगरी में आता है, लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड में आता है। 55 के नीचे अगर ग्लाइसेमिक इंडेक्स है तो उसको लो कैटेगरी में माना जाता है, और अरबी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है मात्र 48 है। लेकिन पिक्चर अभी बाकी है, पिक्चर अभी ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि सिर्फ ग्लाइसेमिक इंडेक्स सब कुछ नहीं होता है, इसके साथ आपको ग्लाइसेमिक लोड के बारे में पता होना चाहिए। तो ग्लाइसेमिक लोड अगर मैं कैलकुलेट करूं 100 ग्राम अरबी का, तो 100 ग्राम अरबी में आपको तकरीबन 26 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है, जो कि काफ़ी हाई है। लेकिन ग्लाइसेमिक लोड कैलकुलेट करेंगे तो वो साढ़े बारह तेरह के आसपास आता है। 12 और 13 के बीच में ग्लाइसेमिक लोड रहेगा, और 12 और 13 ग्लाइसेमिक लोड जो है वो मॉडरेट कैटेगरी में आता है, यानी कि आपके शुगर लेवल को बढ़ा सकता है, वो लो कैटेगरी में नहीं आता। जो ग्लाइसेमिक लोड है वो भी हाई, लो, मीडियम ऐसे बांटा गया है। अगर किसी भी फूड आइटम का 10 के नीचे ग्लाइसेमिक लोड है उसको लो कहते हैं, और 10 से 20 के बीच में है तो उसको हम मीडियम कहते हैं, और, और अगर 20 के ऊपर है तो उसको हम हाई कैटेगरी में रखते हैं। तो ग्लाइसेमिक लोड अगर मैं 100 ग्राम अरबी की बात करूं तो वो मीडियम कैटेगरी में आता है, लेकिन ग्लाइसेमिक लोड जो है वो निर्भर करता है क्वांटिटी पे। तो अगर आप क्वांटिटी आधा कर देंगे तो उसका ग्लाइसेमिक लोड भी कम हो जाएगा, और अगर आप उसका क्वांटिटी दुगना कर देंगे तो उसका ग्लाइसेमिक लोड भी बढ़ जाएगा। तो अगर 100 ग्राम अरबी की बात करूं तो साढ़े बारह तेरह के आसपास ग्लाइसेमिक लोड है, और यूजुअली मैं मना करता हूं कि अगर 12-13 किसी फूड आइटम का ग्लाइसेमिक लोड है तो उसको आपको अवॉइड करना चाहिए। लेकिन इस केस में मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि आप खा सकते हैं अगर आप खाना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप अरबी की बात करें तो उसमें ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट ही होता है, प्रोटीन और फैट नाम मात्र के लिए होता है, लेकिन जो कार्बोहाइड्रेट है वो ज़्यादातर फाइबर होता है और साथ ही साथ रेजिस्टेंट स्टार्च होता है। तो फाइबर जो है आपको पाँच ग्राम के आसपास आपको मिल जाएगा, पाँच छः ग्राम के आसपास आपको फाइबर मिल जाएगा 100 ग्राम अरबी में। और जो बाकी जो कार्बोहाइड्रेट है वो रेजिस्टेंट स्टार्च होता है। रेजिस्टेंट स्टार्च एक खास तरीके का कार्बोहाइड्रेट होता है जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में, आपके इंटेस्टिन में डाइजेस्ट नहीं होता है। जब वो डाइजेस्ट नहीं होता है और इसी के कारण आपके शुगर लेवल को तेज़ी से नहीं बढ़ाता है। तो जिस भी फूड आइटम में रेजिस्टेंट स्टार्च है, फाइबर ज़्यादा है, भले ही उसका कार्बोहाइड्रेट थोड़ा सा ज़्यादा क्यों ना हो, वो आप बिल्कुल ले सकते हैं। साथ ही साथ इसमें अच्छा मात्रा में आपको पोटेशियम मिल जाता है, 500 साढ़े पाँच सौ मिलीग्राम के आसपास आपको पोटेशियम मिलेगा, जो कि आपके शुगर को कंट्रोल करने में मदद करेगा। पोटेशियम बहुत इंपॉर्टेंट है ब्लड रेगुलेशन के लिए, आपके हार्ट के लिए। तो इसीलिए अरबी अगर आप लोग खाना चाहते हैं तो बिल्कुल खा सकते हैं। अरबी में एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ भी होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होता है, साथ ही साथ और भी बहुत तरीके का विटामिन एंड मिनरल्स भी होता है, जैसे विटामिन सी, विटामिन ई। तो इसीलिए अरबी अगर आप खाएंगे तो आपको न्यूट्रिशन भी मिलेगा, दूसरे टाइप का न्यूट्रिशन आपको मिलेगा जो कि आपके सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए diabetes के मरीज़ अगर अरबी खाना चाहते हैं तो बिल्कुल खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए अगर आप 100 ग्राम से ज़्यादा खाएंगे तो आपकी शुगर लेवल बढ़ सकता है। और अगर आप 100 ग्राम से ज़्यादा खाना चाहते हैं तो भी खा सकते हैं, लेकिन दूसरे जगह से आपको कार्बोहाइड्रेट कम करना पड़ेगा। जैसे कि मैं आप लोग को बताता हूं कि पूरे दिन में 120 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट रखना है, तो अगर आप 200 ग्राम भी खाना चाहते हैं बिल्कुल खा सकते हैं, लेकिन पूरे दिन में आपको 120 ग्राम कार्बोहाइड्रेट रखना पड़ेगा। अगर आप पूरे दिन में 120 या उसके नीचे कार्बोहाइड्रेट रख सकते हैं तो आप 200 ग्राम अरबी भी खा सकते हैं, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अब सवाल ये आता है, जो लोग भी diabetes रिवर्स कर रहे हैं कीटोजेनिक डाइट फॉलो करके, तो उनके लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि कीटोजेनिक डाइट अगर आप फॉलो कर रहे हैं diabetes reversal के लिए, तो अगर आप अरबी खाएंगे तो आप कीटोसिस में नहीं जा पाएंगे। कीटोसिस में नहीं जा पाएंगे तो फिर कीटोजेनिक डाइट फॉलो नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए अगर आप कीटोजेनिक डाइट फॉलो कर रहे हैं तो आपको अरबी अवॉइड करना चाहिए। लेकिन अगर आप लो कार्ब डाइट फॉलो कर रहे हैं diabetes reversal के लिए तो अरबी बिल्कुल खा सकते हैं, खाना चाहिए। लेकिन अगर आप ज़्यादा खाएंगे तो आपका शुगर लेवल बढ़ा सकता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत कन्फ्यूजन है लोगों में कि अरबी खाए या ना खाए। और अगर आपको अरबी पसंद है और diabetes reversal जर्नी में है तो बिल्कुल खाइए, लेकिन इन मॉडरेशन, 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं खाइए और कार्बोहाइड्रेट काउंटिंग पे फोकस करिए। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।